Android 12। जी हाँ दोस्तों, एंड्रॉयड 12 काफ़ी जल्दी आने वाला है, अगस्त सितंबर तक लॉन्च होना शुरू हो जाएगा। लेकिन इसके लॉन्च होने से पहले ही हमें इसके सारे फीचर्स के बारे में पता चल जाएगा। तो बने रहिए इस वीडियो के साथ, मैं उमन, चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों बहुत ही कम होता है ऐसा कि कोई फीचर पहले आईओएस में आए, आईफोन में आए और फिर एंड्रॉयड में आए, तो इस बार ऐसा ही कुछ हुआ है। आपको पता भी होगा शायद आईफोन के बैक पर अगर हम डबल बार टैप करेंगे तो वहाँ पर स्क्रीनशॉट निकल जाएगा। तो यही फीचर अब एंड्रॉयड में भी आ रहा है, एंड्रॉयड 12 के साथ। अगर आप बैक पैनल को डबल टैप करेंगे तो आपका स्क्रीनशॉट निकल जाएगा और काफ़ी कॉम्पैक्ट और यूजफुल सा फीचर है ये। बढ़ते हैं अगले फीचर की तरफ जो कि है ऐप पेयर। इसमें आप दो ऐप्स को एक साथ यूज़ कर पाएंगे, मल्टीटास्किंग कर पाएंगे। ये काफ़ी यूआई में भी आता है, लेकिन अभी नेटिवली एंड्रॉयड 12 में इनबिल्ट आएगा और इसमें आप दो ऐप्स को साथ में यूज़ कर सकते हैं। साथ ही में जो फोल्डेबल फ़ोन आते हैं सैमसंग जी फोल्ड 2, उनमें बहुत ही यूज़फुल फीचर है। आप एक स्क्रीन पर अपना कोई दूसरा काम कर सकते हैं और दूसरी स्क्रीन पर कोई दूसरा काम कर सकते हैं। तो मल्टीटास्किंग बहुत ही इजी होने वाली है एंड्रॉयड 12 के साथ। दोस्तों एंड्रॉयड की अपडेट्स का हम महीनों तक, सालों तक वेट करते रहते हैं, लेकिन ये वेट करने वाली प्रॉब्लम भी एंड्रॉयड 12 के साथ चली जाएगी। अब आप नॉर्मल जैसे प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड करते हैं वैसे ही आप अपने मोबाइल की अपडेट्स को भी डाउनलोड कर पाएंगे। आपको महीनों सालों तक कोई भी वेट करने की ज़रूरत नहीं है। आपका मूड हुआ कि अभी अपडेट करते हैं मोबाइल को और अगर अपडेट आया हुआ है तो आप उसे इसी एकदम सिंपल तरीके से डाउनलोड कर कर इंस्टॉल कर सकते हैं। तो ये तो बहुत ही काम का फीचर है जो कि हमको एंड्रॉयड 12 के अंदर देखने को मिलेगा। नेक्स्ट फीचर आता है दोस्तों थीमिंग को लेकर। आज के टाइम में हमारे मोबाइल में लगभग दो ही थीम्स रहती हैं, एक रहती है लाइट और एक रहती है डार्क। लेकिन एंड्रॉयड 12 के साथ हमको मल्टीपल थीम्स देखने को मिलेंगी, ब्लू, ग्रीन, रेड, बहुत सारी, और आप उनको शायद कस्टमाइज भी कर सकते हैं। तो आप देखते हैं कि कौन सी कौन सी थीम्स आती है एंड्रॉयड 12 के साथ और बढ़ते हैं अगले फीचर की तरफ। दोस्तों एंड्रॉयड 12 के साथ आपको अपने मोबाइल की परफॉर्मेंस भी काफ़ी बढ़ती हुई दिखाई देगी। एंड्रॉयड 12 में एक फीचर आता है ऐप हाइबरनेटिंग का, जिसका मतलब है अगर आप कोई ऐप यूज़ नहीं कर रहे और वो बैकग्राउंड में रैम यूज़ कर रहा है, प्रोसेसर यूज़ कर रहा है, तो एंड्रॉयड 12 में वो हाइबरनेट यानी बंद हो जाएगा, टेम्परेली ऑफ हो जाएगा और आपके बैकग्राउंड में ना तो रैम यूज़ लेगा ना ही प्रोसेसर। तो ऑटोमेटिकली आपके मोबाइल की परफॉर्मेंस में एक बूस्ट मिलने वाला है एंड्रॉयड 12 की अपडेट के साथ। नेक्स्ट फीचर भी दोस्तों पहले आईओएस में ऑलरेडी है, लेकिन इस बार हमको एंड्रॉयड 12 में भी देखने को मिलेगा, जो कि है वाईफाई शेयरिंग। वाईफाई शेयरिंग अभी भी है एंड्रॉयड के अंदर, एंड्रॉयड 11 के अंदर, लेकिन उसमें थोड़ा क्यू आर कोड स्कैन करो, ये करो, वो करो, तो वो काफ़ी मुश्किल सा रह जाता है। लेकिन अब एंड्रॉयड 12 की अपडेट के साथ आईओएस की तरह वाईफाई शेयरिंग भी काफ़ी स्मूथ होने वाला है। अगर आपके मोबाइल में वाईफाई है और कोई दूसरा मोबाइल है जिसके अंदर इंटरनेट कनेक्शन नहीं है, तो आप उसको बड़े ही आसानी से वाईफाई को शेयर कर सकते हैं। नेक्स्ट फीचर आएगा दोस्तों स्क्रोलेबल स्क्रीन।
स्क्रीनशॉट को लेकर। ऑलरेडी काफ़ी यूआई में इनबिल्ट आता है, लेकिन एंड्रॉयड में अभी तक इनबिल्ट नेटिवली हमको नहीं देखने को मिला है। इसकी बात चल रही थी एंड्रॉयड 10 से लेकर कि एंड्रॉयड 12 में हमको मिलेगा, बाद में एंड्रॉयड 10 में नहीं मिला, एंड्रॉयड 11 में पक्का मिलेगा, एंड्रॉयड 11 में भी नहीं मिला। लेकिन इस बार इसकी बात चल रही है कि एंड्रॉयड 12 में हमको स्क्रॉलेबल स्क्रीनशॉट देखने को मिल सकता है। स्क्रॉलेबल स्क्रीनशॉट में दोस्तों अगर आपका नीचे बहुत सारा पेज बाकी है तो आप उसको एक ही स्क्रीनशॉट में स्क्रॉल कर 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 पूरा पेज कवर कर सकते हैं और आपको पाँच सात स्क्रीनशॉट लेने की ज़रूरत नहीं है, वो एक ही स्क्रीनशॉट में, लंबे स्क्रीनशॉट में सब कुछ आ जाएगा। बढ़ते हैं लास्ट फीचर की तरफ दोस्तों, जो कि है वायर गार्ड वीपीएन। अब अगर आपको कोई ब्लॉक्ड साइट किसी कंट्री में चलानी है तो आप क्या करते हैं, आप प्ले स्टोर पर जाकर कोई भी वीपीएन डाउनलोड कर लेते हैं और वो कई बार वीपीएन होता है वो थोड़ा सेफ भी नहीं होता, लेकिन एंड्रॉयड 12 में हमको वायर गार्ड वीपीएन इनबिल्ट देखने को मिलेगा, जो कि एकदम फ्री और सेफ भी है। इसमें इसमें आप आसानी से कोई भी ब्लॉक्ड वेबसाइट को आराम से चला सकते हैं और आपको प्ले स्टोर से इधर उधर भटकने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। और अब देखते हैं ये कैसा काम करता है, स्टेबिलिटी सारी साइट्स को ओपन कर पाएगा या नहीं, ये तो एंड्रॉयड 12 के आने के बाद ही पता चलेगा। तो दोस्तों यही थी आज की वीडियो। अगर मैंने कोई पॉइंट मिस कर दिया है तो आप मुझे कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा। साथ ही में वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। मिलता हूँ आपसे ऐसी एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।